इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? और आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है IP University के एडमिट कार्ड को लेके, क्योंकि मैंने दिन में ही एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने बताया था कि IP University के जो एडमिट कार्ड्स हैं वो आउट हो चुके हैं। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए एक हल्का सा ट्विस्ट है और मैंने आप लोगों को बताया भी था कि Application Admit card जो है डाउनलोड कैसे करना है, उसके दो तरीके मैंने बताए थे, या तो बाहर उसका लिंक मिलेगा या फिर आप लोगों के जो डैशबोर्ड है उसी के अंदर से डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। मोस्टली स्टूडेंट्स को मेल मिल चुका है, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को आ, मेल नहीं मिला है। तो इसके लिए एक छोटा सा सॉल्यूशन है जो हमें मिल गया है और हो सकता है कि भाई ये काम करे, हो सके कि ना काम करे, तो दोनों ही तरीके से हम जाने की कोशिश करेंगे। So hi Janvi, hi Saksham, Virat, Pulkit, okay ठीक है। तो मैं आप लोगों को छोटी मोटी चीज़ बता देता हूँ कि अभी हुआ क्या है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो है एडमिट कार्ड मिल गया है और जिनको नहीं मिला है उनको क्या करना है वो मैं पहले बता देता हूँ, ठीक है। आपको एक लिंक आया है एडमिट कार्ड के लिए जो मैं शेयर कर रहा हूँ और आप डायरेक्टली इस लिंक को पेस्ट करके अपनी आईडी, Application आईडी डाल लेना और डेट ऑफ बर्थ डाल लेना, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ के लिए कोई फॉर्मेट नहीं है, लगातार अपने अगर जीरो वन मंथ एंड अपना ईयर डाल के इसमें लॉगिन कर लेना और आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। जो मैंने लिंक पिन कर दिया ऊपर एडमिट कार्ड डाउनलोड के लिए, आप इसको जाके अपना एडमिट कार्ड आप चेकआउट कर सकते हैं। मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों का एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड हो जाएगा। मैंने अभी तीन चार स्टूडेंट्स का करवाया है, तो जिनको नहीं आया है उनको आप यहाँ से बता सकते हैं, इस लिंक को शेयर कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। Through this link you will be able to download your admit card, ठीक है। हार्ड कॉपी का लेके जाना है क्या? बिल्कुल जी हाँ, मैं आप लोगों को थोड़े से इंस्ट्रक्शंस दे देता हूँ कैसे कैसे अब आप लोगों को फॉलो करना है आगे का प्रोसीजर। वैसे तो सब कुछ मेंशन करा गया है, सो इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। आपको एक printed copy of e admit card लेके जाना है, हो सके तो दो कॉपी करवा लेना, दो प्रिंट आउट निकलवा लो, एक फेस मास्क, एक हैंड ग्लव्स आपको लेके जाने हैं। पर्सनल हैंड सैनिटाइजर 50 ml का आपको लेके जाना पड़ेगा। Original photo ID proof as per instruction mention below. Original photo आपके पास आईडी प्रूफ होने चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फोटोग्राफ में आपसे क्या मांगा गया है आईडी प्रूफ के अंदर, आपके पास या तो वोटर आईडी कार्ड हो, driving licence, PAN card, passport, Aadhaar card, employees ID, government issue, कोई भी एक आधार कार्ड आप मतलब आईडी लेके जा सकते हैं। No colour photo copy, scan copy, soft copy, identity card shall be accepted under any circumstances, यानी कि ओरिजिनल प्रूफ आपको लेके जाना पड़ेगा अपनी आईडी का, फोटो कॉपी से काम नहीं चलेगा। Blue ball pen for rough work and pet water water bottle लेके आप जा सकते हैं। ट्रांसपेरेंट होना चाहिए उसके अंदर, uh, ऐसा नहीं होना चाहिए कि इनविजिबिलिटी ना हो या फिर विजिबिलिटी ना हो। पेट वाटर बॉटल आप लेके जा सकते हो छोटी सी एक साथ में, और दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आप लोगों को लेके जानी है। ये इंस्ट्रक्शंस आपको फॉलो करने हैं और ध्यान रखें कि ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि आप लोग टाइम पे पहुँचे।
किसी भी चीज़ के लिए जब आपको टाइम दे दिया गया है तो मेक श्योर कि आप हाफ एन आवर पहले अपने एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। ओके, हार्ड कॉपी लेके जानी पड़ेगी भाई, ओके हार्ड कॉपी लेके जानी पड़ेगी आपको, लेके जानी पड़ेगी बिल्कुल। आप थोड़ा सा वेट कर लो जिनका डाउनलोड नहीं हो रहा। मैंने पहले भी बोला था कि भाई पहले जो है बीसीए वाले स्टूडेंट का डाउनलोड होगा, उसके बाद बाकी कोर्सेज का एडमिट कार्ड आना शुरू होगा, क्योंकि पहले एग्जाम जो है बीसीए वाले कोर्स के स्टूडेंट का एडमिशन हो रहा है पहले, है ना, पहले उनका जो है प्रायोरिटी बेसिस पे एडमिट कार्ड आएगा, उसके बाद फिर बाकी जो कोर्सेज है उनमें एडमिट कार्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इंस्ट्रक्शंस में मैं आप लोगों को थोड़ा सा और कुछ बता देता हूँ। उसके अंदर आप लोगों को एक अंडरटेकिंग भी दी हुई है। अंडरटेकिंग के अंदर क्या है कि आप लोगों को आ, फिल करके देना पड़ेगा कि भाई कोविड वोविड नहीं है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखो, candidate should check the particular name, date of birth, category, sub category etcetera mentioned in e admit card carefully and also eligibility in all respect as per the admission. अपनी नेम, स्पेलिंग वगैरह सारी चीज़ें एक बार चेक कर लेना, caste, category, sub category, application, A to Z चीज़ें आप लोगों को चेक कर लेने के एडमिट कार्ड पर जो चीज़ें मेंशन है वो करेक्ट फॉर्म में आई है या नहीं आई है। इसके अलावा कुछ भी ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो आप लोगों को ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सबसे बड़ा कंसर्न तो यही होता है कि आपको टाइम पे पहुंचना है। दूसरा, आपके पास एक आईडी प्रूफ होना ज़रूरी है और एडमिट कार्ड की दो फोटोकॉपी आप लोगों को लेके जानी है और दो पासपोर्ट साइज फोटो आपके पास होने चाहिए, ठीक है। अब आप लोगों को जब भी एग्जामिनेशन सेंटर पर जब आप जाओगे तो वहाँ पे आप लोगों को क्या दिया जाएगा, once the capturing of photograph is done at registration desk of exam centre, the candidate should proceed to allocated computer node and should not leave examination hall. आपके लोगों की आप लोगों की एक फोटो भी ली जाएगी एज ए रजिस्ट्रेशन, बायोमेट्रिक्स के थ्रू आप लोगों का जो अटेंडेंस भी लिया जा सकता है। यूजर आईडी पासवर्ड आप लोगों को ऑन द स्पॉट वहीं पे 10 मिनट पहले दिया जाएगा। जैसे मैंने आप लोगों को आज एक ट्यूटोरियल दिखाया था ना कि कैसे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करनी है, सॉरी मॉक टेस्ट कैसे अटेम्प्ट करना है, तो मैंने आपको उस वाले ट्यूटोरियल बताया था कि उसमें एक लॉगिन आईडी पासवर्ड मांगता है, तो वो आईडी पासवर्ड आपको 10 मिनट पहले दिया जाएगा। इंग्लिश और हिंदी बाइलिंगुअल होंगे बीएड के एग्जाम। इसके अलावा सारे के सारे जो है प्योरली इंग्लिश में आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। कोई भी आपको ऐसी चीज़ लेके नहीं जानी जो आपको मिस कंडक्ट में आ जाए या फिर आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए। कोई भी ऐसी चीज़ आप लोगों को लेके नहीं जानी। एग्जाम आप लोगों का ढाई घंटे का होगा, उससे पहले आप लोगों को एग्जामिनेशन सेंटर से बाहर आने की बिल्कुल भी अनुमति नहीं होगी। सो, ये है प्रॉपर जो डिटेल्स आप लोगों को दिया हुआ है। The link will also be available on ggsipu website on online mock test. Online mock test के लिए मैंने आप लोगों को दिखाया था ना भाई, देखो ये रही इनकी वेबसाइट, और वेबसाइट पर जाके यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा इनका online mock test link for CET examination. आप इस पर क्लिक करके मॉक चेकआउट कर सकते हैं। वैसे इसमें कुछ ऐसा है नहीं, आ, बस इसमें यूज़र इंटरफेस दिखाने का आपको दिया हुआ है ऑप्शन कि आप क्या क्या इसके अंदर जो है कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का लिंक बहुत जल्दी वेबसाइट पे यहाँ पे दिखने लगेगा आप लोगों को। अभी नहीं दिख रहा क्योंकि सभी कोर्सेज के लिए नहीं आए, जिनके लिए नेसेसरी था उनके पास ईमेल जा चुका है। फाइन। और मैंने आप लोगों को इस इसका भी लॉगिन दे दिया है, आप यहाँ से डाउनलोड करके चेकआउट कर लीजिए।
तो ये है आप लोगों की ई एडमिट कार्ड की जो है प्रॉपर डिटेल्स। इसके बाद एडिशनल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे दिया हुआ है कि भाई कोविड कोविड नाइन्टीन के लिए आप लोगों को एक सेल्फ डिक्लेरेशन फिल करके देना पड़ेगा। या तो आप आरोग्य सेतु जो ऐप है एक तो वो होनी चाहिए आपके पास, वैसे फ़ोन तो अलाउड है ही नहीं। तो क्या लिखा हुआ है, आपके पास एक फेस मास्क होना ज़रूरी है, hand gloves, personal hand sanitizer 50 ml का होना ज़रूरी है, transparent blue ball pen, pet water bottle, ये सारी चीज़ें तो आपके पास वैसी मेंशन है, ठीक है। इसके अलावा Aarogya Setu app install on his mobile phone, ठीक है। ये क्या होता है कि अगर कोई पेरेंट्स साथ में जा रहे हैं तो आपके पास जो है फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप होना ज़रूरी है। लेकिन जब आपको फ़ोन अलाउ ही नहीं करा गया है अंदर, तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप लोगों को एक सेल्फ डिक्लेरेशन दे के देना पड़ेगा कि हाँ भाई मैं बिल्कुल फिट फट हूँ, अपना कफ मेरे को नहीं है, कोल्ड रनी नोज नहीं है, फीवर मेरे को नहीं है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स मेरे को नहीं है। अपना नाम लिखना, कैंडिडेट अपना सीईटी रोल नंबर लिख लेना, डेट ऑफ एग्जामिनेशन डाल देना, examination centre name, candidate signature, बस इसको काट के यहाँ से अपना वहाँ पे इन्विजिलेटर को सबमिट कर देना, ठीक है। यहाँ पे आपको उसको कटिंग करने का ऑप्शन दिया हुआ देख रहे हो ना, ऐसे आपको कटिंग करके अपने इन्विजिलेटर को दे देना है। इंस्ट्रक्शन तो मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं सारी चीज़ें, कैसे आप लोगों को अपना एग्जाम अटैम्प्ट करना है। तो कोई भी आप लोगों को परेशान नहीं लेने की ज़रूरत नहीं है, लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, कूल होके अपना एग्जाम दो और अपने एंट्रेंस एग्जाम पे फोकस रखो, ठीक है। आई होप आप लोग इस लिंक के थ्रू, मैंने ऊपर लिंक पिन कर दिया है, जाके उस पर अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर लीजिए, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर नहीं हो रहा तो फिर आप लोग क्या कहते हैं, थोड़ा सा वेट आपको करने की ज़रूरत है। ओके, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है तनुज कोहली ने, आ, सर एक डाउट था कि मेल के साथ एक आईडी पासवर्ड मिला है, उसका क्या रोल है? वो आईडी पासवर्ड नहीं है, आप ध्यान से देखोगे तो उसमें मेंशन है कि आप लोगों को क्या कहते हैं, उसमें एप्लीकेशन नंबर मेंशन है और जो पासवर्ड है वो डेट ऑफ बर्थ ही है। आप अगर आप एक बार ध्यान से देखोगे तो उसमें यही लिखा होगा एप्लीकेशन नंबर आईडी में और पासवर्ड में डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है। इसको डाल के आप अपना लॉगिन कर सकते हैं। आईडी पासवर्ड और कुछ नहीं है। सर कहाँ से डाउनलोड करूँ? देखो ऊपर मैंने इस चैट के अंदर ऊपर लिंक पिन करा हुआ है, उस पर जाइए, अपने एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड आप अपना डालिए, डाउनलोड हो जाएगा। हाँ मेल पर भी लिंक है, लेकिन कृष्ण कुमार सभी को मेल नहीं गया, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको अपना एक लिंक लगा के दे दिया है, ठीक है। इसलिए मैंने लिंक लगाया ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना आए। एप्लीकेशन नंबर आप लोगों को याद नहीं करना, आप क्या करो, सीधा आपने क्या कहते हैं ना लॉगिन करो, उसमें सबसे सामने आपको एप्लीकेशन आईडी अपनी लिखी आ जाएगी। अगर आपने मेल नहीं देखा है, मेल पे नहीं आया ऐसा कुछ भी, तो आप लोगों को अपने लॉगिन करना है जाके यूजर आईडी पासवर्ड डाल के, और वहीं पे आपको एप्लीकेशन आईडी अपनी देखने को मिल जाएगी।
ठीक है। सो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा अपना एडमिट कार्ड, जाके डाउनलोड कर लो। परेशान होने की आ, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और कल मैं आप लोगों को दे दूंगा प्रॉपर एक इसका वीडियो की आप लोगों को क्या क्या चीज़ लेके जानी है, डूज एंड डोंट्स। तो डूज में तो भाई यही है कि आप लोगों को अपना दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, दो एडमिट कार्ड की कॉपी लेके जानी है आपको, उसमें अंडरटेकिंग दी हुई है, उसमें अपना लिख लेना डिटेल सारी की सारी। वाटर वाटर लेके जा सकते हो आप ट्रांसपेरेंट, साथ में कोई आईडी अपना लेके जाना पड़ेगा गवर्नमेंट ओरिजिनल वाला, ओरिजिनल के बिना काम नहीं चलेगा। और बाकी इसके अलावा कुछ भी मत लेके जाना, ठीक है। बैग आप लोग अपने एग्जामिनेशन सेंटर पर वहाँ पे जमा करवा सकते हो, ऐसा चोरी वोरी का कोई डर होता नहीं, लेकिन ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ें मत लेके जाना। और स्मार्ट वॉच वगैरह, एनालॉग ये सब वॉच वगैरह, कैलकुलेटर वगैरह आप लेके नहीं जा सकते हैं। तो कल एक वीडियो आने का वेट करिए और जाके खाना खा लो, मेरे को भी जाके डिनर करना है। सो आई होप आप लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो गया होगा, नहीं हुआ है तो मैं नीचे कमेंट सेक्शन में पिन कर रहा हूँ, आप वहाँ से भी जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, and thank you so much. अरे फर्स्ट टाइम कंप्यूटर पे एग्जाम दे रहे हो, डरने की जरूरत नहीं है भाई, सभी ऐसे ही होता है, सबके साथ ऐसे ही होता है, डरो मत बिल्कुल भी।